नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं REET शिक्षक भर्ती 2020 को लेकर महत्वपूर्ण सूचना 4 फरवरी की बड़ी खबर। इकतीस हजार पदों पर होगी शिक्षक भर्ती, पद और सिलेबस को लेकर महत्वपूर्ण सूचना, जल्द जारी होगा विज्ञापन गहलोत। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा। अगर आप शिक्षित बेरोजगार हैं और भारत के किसी भी राज्य में रहते हैं, कहीं पर भी नई वैकेंसी का विज्ञापन जारी होता है तो उसकी सूचना सबसे पहले आपको इस यूट्यूब चैनल के ऊपर दी जाती है। तो दोस्तों, अभी तक भी आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। जी हाँ दोस्तों, REET की तैयारी करने वालों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, जल्द ही इकतीस हजार पदों के लिए विज्ञापन जारी होगा। तो दोस्तों, आपको इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना, आपको इस वीडियो के अंदर पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, देख लेते हैं क्या है पूरी खबर। जी हाँ दोस्तों, REET मुख्यमंत्री गहलोत और राज्य शिक्षा मंत्री डोटासरा ने 24 दिसंबर को की थी घोषणा, 2 अगस्त को करवाएँगे परीक्षा, 45 दिन बाद भी सिलेबस पद तय नहीं, असमंजस्य में अभ्यर्थी। दोस्तों, कई स्टूडेंट मेरे को पूछ रहे हैं कि सर इसमें REET के माध्यम से परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी या फिर दो भर्ती परीक्षाएँ होंगी। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि REET लेवल फर्स्ट के लिए एक ही परीक्षा होगी आठ एट, और REET लेवल टू के लिए दो परीक्षा होगी, पहले आठ एट होगा, उसके बाद मेन एग्जाम होगा। कई अभ्यर्थी कर रहे हैं कि राजस्थान जीके को बढ़ावा दिया जाएगा। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि REET का पाठ्यक्रम एनसीईआरटी के द्वारा तय किया जाता है, इसमें कोई फेरबदल नहीं होगा। अधिकतम 14 क्वेश्चन पूछे गए थे, लेकिन इसके अंदर 7 क्वेश्चन और बढ़ाए जा सकते हैं। यानी अगर REET के माध्यम से भर्ती परीक्षा आयोजित करवाई जाती है तो इसमें 20 क्वेश्चन राजस्थान जीके के हो सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं होंगे। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि लेवल टू के लिए पहले REET होगी, इसके बाद में सेकंड पेपर सब्जेक्ट वाइज लिया जाएगा, जिसमें 100 क्वेश्चन हैं वो सब्जेक्ट के होंगे और 50 क्वेश्चन राजस्थान जीके के जोड़े जाएँगे, अलग से पेपर लिया जाएगा। अब देख लेते हैं क्या है पूरी खबर। सीकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और शिक्षा राज्य मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा की घोषणा के 45 दिन भी बाद REET को लेकर सिलेबस और पद तय नहीं हुए। ऐसे में अभ्यर्थी असमंजस्य में हैं। मुख्यमंत्री ने 24 दिसंबर को घोषणा की थी कि 2 अगस्त को REET का एग्जाम करवाया जाएगा सीएम की घोषणा के बाद बेरोजगार असमंजस्य में हैं कि एग्जाम की तैयारी पुराने सिलेबस के आधार पर की जाए या फिर विषय पर फोकस रखा जाए। इस संबंध में कोई कुछ बोलने को तैयार नहीं है, इसलिए बेरोजगारों को गुस्सा बढ़ता जा रहा है। अभ्यर्थियों ने आंदोलन शुरू करने का ऐलान भी किया है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि 28 तारीख को पद और इसका जो सिलेबस है वो तय होना था, लेकिन अचानक राहुल गांधी की रैली होने के वजह से इसे पोस्टपोन कर दिया गया है। अब फिर से पाँच या छः तारीख को इसकी मीटिंग होगी और उसमें तय कर दिया जाएगा। और जैसे ही कोई नई अपडेट आती है तो आपको वीडियो के माध्यम से तुरंत सूचित किया जाएगा। मेरे द्वारा बताई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।